जय हिंद दोस्तों, मैं नितेश कुमार SSC Arena में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, RRB NTPC के इस रीजनिंग के चलाए जा रहे कोर्स में आप सभी का स्वागत है। और आज हम जिस टॉपिक को करने वाले हैं उसका नाम है coding and Decoding. इसे हिंदी में सांकेतिक परीक्षण भी कहते हैं। हमारा चैप्टर नंबर थ्री है ये। इसके पहले एनालॉजी और सीरीज़ कंप्लीट करवाई गई है। अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट का लिंक दिया है, आप वहां से जाकर के देख सकते हैं। Coding and Decoding का आज हम सेकंड चैप्टर करने वाले हैं। फर्स्ट चैप्टर में, फर्स्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था कि किस तरीके के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और किस तरीके से उन्हें सॉल्व, बेसिक कंसेप्ट्स बताए थे। आज हम देखेंगे कुछ क्वेश्चंस। आज सेम टाइप के क्वेश्चंस इस वीडियो में देखेंगे। इसके बाद अगले वीडियो को लेके आएंगे coding and Decoding का, जिसमें सेम डिफरेंट टाइप के क्वेश्चंस हम लेंगे। तो आज जो हम क्वेश्चन लेने वाले हैं वो बेस्ड है सिर्फ और सिर्फ अल्फ़ाबेट्स पे, ठीक है, अल्फ़ाबेट्स पे। तो मैंने आप लोगों को रीजनिंग के पहले वीडियो में ही बता दिया था कि अल्फ़ाबेट्स को लर्न करना बहुत ज़रूरी है। अल्फ़ाबेट्स की पोजीशन कौन से नंबर पे आता है और कौन सा लेटर किस लेटर के अपोजिट आता है। अपोजिट कहने का मतलब है अगर शुरू से दूसरे नंबर पे बी है तो अपोजिट साइड से दूसरे नंबर पे वाई होता है, तो ये एक दूसरे के अपोजिट हो गया। तो उस वीडियो को, पहले वाले वीडियो को आप जाकर ज़रूर देखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है वो पूरे रीजनिंग सिलेबस के लिए। चाहे आप आरआरबी की प्रिपरेशन कर रहे हों, सीजीएल की कर रहे हों, तो आप एक बार उस वीडियो को देख करके आप अपना अल्फ़ाबेट की जो पोजीशन है ज़रूर याद करिएगा। उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में है या एंड में, इस वीडियो के एंड में आपको मिल जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। क्वेश्चन में बोल रहा है कि सांकेतिक भाषा में यदि YZW से BAD बनता है तो ZXY से क्या बनेगा। तो हम देखेंगे वाई, जेड और डब्ल्यू से बी, ए और डी किस प्रकार बनाया गया। तो अगर आप लोगों ने वो वीडियो पहला वाला देखा है जिसमें अपोजिट बताया था, तो मैंने अभी आपको बताया था कि वाई और बी एक दूसरे के अपोजिट होता है। उसी तरीके से जेड और ए भी अपोजिट होता है। उसी तरीके से जो डब्ल्यू है पीछे से चौथे नंबर पे और डी आगे से चौथे नंबर पे आता है। यानी यहाँ कुछ भी नहीं किया गया, सिर्फ अपोजिट आपको लिखना होगा। तो अपोजिट अब पूछा है, जेड का अपोजिट होता है ए, एक्स तीसरे नंबर पे आता है, अपोजिट होता है सी, वाई दूसरे पे होता है तो अपोजिट होता है बी।
आपका आंसर हो गया ACB। यानी हमें पता करना था कि किस हिसाब से ये बनाया गया है, तो हमने देख के अंदाज़ा लगाया कि इसमें अपोजिट ही वाला, अपोजिट वाले लेटर्स को उठा करके लिख दिया गया है। चलिए क्वेश्चन नंबर सेकंड देखते हैं। यदि कूट भाषा में UNITY को FMRGB लिखा जाता है तो उसी कूट भाषा में, यानी उसी कोड में, कूट भाषा का मतलब कोड, उसी कोड में TRANQUIL को क्या लिखा जाता है? तो देखिए अब इसमें जैसे कि मैंने यहाँ पे पहले वाले क्वेश्चन में बताया था कि Y से B को चेक करेंगे, तो ज़रूरी नहीं है कि हर बार पहला ही चेक करेंगे, हो सकता है कि इससे लास्ट वाले को चेक करना हो, इससे सेकंड लास्ट वाले को चेक करना हो, कुछ भी हो सकता है। ठीक है, अभी हम बेसिक कर रहे हैं, जब हम काफ़ी अच्छे लेवल के क्वेश्चंस देखेंगे तो मैं आपको सारा कुछ बताऊंगा। यहाँ पे देखते हैं, हम चेक करते हैं कि क्या यू को एफ बनाया जा सकता है। तो दोस्तों यू और एफ एक दूसरे के अपोजिट होते हैं, क्योंकि यू आता है आपका, एफ आता है आपका छठे नंबर पे और यू आता है आपका 21 नंबर पे, 21 और 6 27, और यदि दोनों अप-, दो अल्फ़ाबेट का सम 27 आ जाए तो वो एक ये फिक्स है कि वो एक दूसरे के अपोजिट होगा, ये बात फिक्स है अगर सम 27 आ जाती है तो। तो हमने ये जाना कि यू जो है वो एफ का अपोजिट है। अब चेक करेंगे क्या एन भी अपोजिट है एम का, तो बिल्कुल, क्योंकि एम आता है 13 नंबर पे, एन आता है 14 नंबर पे, 13 और 14 27। अब वाई देखिए लास्ट वाला, वाई 25 बी 2 27, यानी कि ये एक दूसरे का अपोजिट ही इस्तेमाल किया गया है। तो अब आप इस क्वेश्चन को काफ़ी आसानी से कर सकते हैं, मैं ये आप पे छोड़ता हूँ, आप खुद से इसको अटेम्प्ट करेंगे, ठीक है। और अगर नहीं बनेगा तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिएगा। और अगर आप लोग अभी क्वेश्चन को सॉल्व नहीं करना चाहते हैं तो जब वीडियो ख़त्म हो जाएगा, जब आप सारे के सारे क्वेश्चंस को समझ चुके होंगे, तो ये सारे क्वेश्चंस मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में विद ऑप्शंस प्रोवाइड करवाऊंगा। आप लास्ट में वीडियो को पॉज करके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइएगा और सारे क्वेश्चंस को एक बार अटेम्प्ट कर सकते हैं चाहें तो, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। किसी सांकेतिक भाषा में SPEAK को URGCM लिखा गया है तो उसी कोड भाषा में LAUGH लाफ को क्या लिखा जाएगा? तो देखते हैं एस को यू कैसे बना सकते हैं, प्लस टू करके। क्यों? एस के बाद देखिए S T U T U दो जोड़ दिया, पी के बाद देखेंगे P Q R Q R दो जोड़ दिया, ई एफ जी दो जोड़ दिया, ए बी सी दो जोड़ दिया, के एल एम दो जोड़ दिया, यानी सब में प्लस टू किया जा रहा है।
काफ़ी आसान क्वेश्चन है। तो अब हम एल में भी प्लस दो करेंगे तो एल के बाद क्या आता है? एम और एन, दो जोड़ेंगे तो एन आएगा। A B C U, U में अगर दो जोड़ेंगे तो यू वी डब्ल्यू. देखिए एन सी डब्ल्यू शुरू के तीन अक्षर हो गए जो सिर्फ और सिर्फ एक ही ऑप्शन में हमें दिख रहा है। तो बिना हम झिझक के बता सकते हैं कि हमारा आंसर ऑप्शन नंबर सी होने वाला है। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। यदि किसी कूट भाषा में रोड को यू आर डी जी लिखा गया है तो उसी कोड भाषा में एस डब्ल्यू ए एन को क्या लिखा जाएगा? ये क्वेश्चन बहुत आसान है, जैसा ऊपर था उसी तरीके से है। ये मैं आप पे छोड़ता हूँ, आप इसे करिए और आपको आंसर मिल जाएगा। नहीं मिलता है तो कमेंट बॉक्स करिए, कमेंट करिए मुझे, ठीक है, ज़रूर आपको इसका आंसर मिल जाएगा। काफ़ी आसान है ये प्रश्न। अगला देखिए, अगला प्रश्न है कि अगर रोज़ को टी क्यू यू जी लिखें तो उसी कोड भाषा में बिस्किट को क्या लिखा जाएगा? तो हम देखते हैं कि आर को टी, आर को टी कैसे लिखेंगे, प्लस दो, क्योंकि आर अट्ठाईस पे आता है और टी आता है हमारा बीस पे। T twenty, twenty twenty game होता है, उसमें ट्वेंटी को टी बोलते हैं क्योंकि टी बीसवें नंबर पे आता है। ओ आता है पंद्रह नंबर पे, ओ और दो सत्रह, प्लस दो। तो हमने देखा कि सभी में प्लस दो किया गया है, तो आप इसमें भी प्लस दो करेंगे, बी में दो जोड़ेंगे डी, आई में दो जोड़ेंगे जे के, एस में दो जोड़ेंगे टी यू डी के यू, तो ये तो नहीं हो सकता, डी के वी है, ये होगा नहीं। देखिए D K U E W, D K U E W, यानी कि हमें सिर्फ के, यानी कि हम लास्ट का ही चेक कर सकते हैं, तभी हमें पता चलेगा कि डी सही है कि ऑप्शन नंबर सी सही है, क्योंकि सारा सेम है, सिर्फ लास्ट वाला डिफरेंट है। तो टी, टी बीस, बीस और तो बाईस, बाईस पे आता है वी, क्योंकि वाई आता है पच्चीसवें नंबर पे। तो हमने अंदाज़ा लगा लिया कि हमारा जो आंसर होगा वो विकल्प नंबर चार यानी ऑप्शन नंबर डी होगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन आप खुद से करिए, मैंने जानबूझकर काफ़ी इजी लिया है ताकि अगर आप फर्स्ट टाइम इस चैप्टर को कर रहे हैं तो काफ़ी आसानी से कर सकें। एक बार जब ये हो जाएगा तो मैं आपको एडवांस लेवल पे भी काफ़ी हाई लेवल के क्वेश्चंस करवाना शुरू कर दूंगा। ठीक है, अगला प्रश्न दोस्तों, अगला प्रश्न मैंने अभी तक आपको जितने भी करवाए हैं उसमें एक तरफ अल्फ़ाबेट और दूसरी तरफ भी अल्फ़ाबेट लिखा होता है, लेकिन इस बार नंबर वाले क्वेश्चन आपको दिखे हैं, तो आप इस क्वेश्चन को स्किप कर सकते हैं, मैं नेक्स्ट वीडियो में करवाऊंगा, या फिर सिंपल है मैं आपको बता भी सकता हूँ। टाइड पूछा गया है तो इसमें टी ढूंढेंगे, टी चौथे नंबर पे है, चौथे नंबर पे वन लिख रहा है, यानी टी का मतलब वन। आई तीसरे नंबर पे लिख रहा है, तीसरे नंबर पे है नाइन, यानी आई की का नंबर हो गया नाइन। डी दूसरे नंबर पे है, दूसरे नंबर पे आठ है, यानी कि डी का मतलब हो गया आठ, और ई का मतलब हो गया पहले नंबर पे है तीन, तो वन नाइन एट थ्री, ये हमारा टाइड का मतलब हो गया ऑप्शन नंबर सेकंड।
काफ़ी आसान था। इस तरीके के क्वेश्चंस मैं आपको अगले वीडियो में करवाने वाला हूं, तो बने रहिएगा आप SSC Arena के साथ। और भी अगर क्वेश्चंस या पूरा रीजनिंग कोर्स करना चाहते हैं या कोई स्पेशल चैप्टर, तो वो भी हमारे कोर्स में आपको मिलेगा। आपको बस सब्सक्राइब करना है SSC Arena को और लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, ठीक है। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है कि यूनाइटेड को S L G R C B लिखा जाता है, तो डिसओन को क्या लिखा जाएगा उसी सांकेतिक भाषा में? तो जो यू होता है वो होता है 21 नंबर पे और जो एस होता है वो होता है 19 नंबर पे, यानी इस बार माइनस दो किया गया है, है ना, माइनस दो। एन आता है 14 नंबर पे, एल आता है 12 नंबर पे माइनस दो, आई आता है नौवें नंबर पे, जी आता है सातवें नंबर पे माइनस दो। अब एंड वाला देखते हैं, डी चार पे, बी दो पे माइनस दो, यानी हम कह सकते हैं कि सभी में माइनस दो किया गया है, ठीक है। तो अब क्या करेंगे, हमें इसमें भी माइनस दो करना होगा सभी लेटर्स में। जैसे डी आता है चौथे नंबर पे, चार में से दो गया तो दो, यानी बी, तो पहला ऑप्शन कट गया। अब हम चेक करेंगे, देखिए दूसरा आई, आई आता है नौवें नंबर पे, नौ में से दो गया सात, सातवें नंबर पे आता है जी, जी सेवन की मीटिंग होती है ना, जी सेवन, जी सेवन नंबर पे आता है। तो अब हमें बचा ऑप्शन सी या डी। हम चेक करेंगे ऑप्शन सी डी में सब मिल रहा है सिवाय सेकंड लास्ट यू और वी, सिर्फ यू और वी नहीं मिल रहे हैं तो बाकी सारा हमें मिल ही रहा है। तो हम डायरेक्टली चेक कर लेंगे सेकंड लास्ट वाला। सेकंड लास्ट में लिखा है डब्लू, डब्लू आता है तेईस नंबर में, तेईस में दो गया तो बचा इक्कीस, इक्कीस नंबर पे आता है वी, सॉरी इक्कीस नंबर पे आता है यू, टी यू, तो हमारा ये वाला आंसर हो जाएगा। वी जो है वो बाईसवें नंबर पे आता है, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, सेट का कूट यू जी वी है तो ब्रिक का कूट क्या होगा? यानी सिमिलर किसी कोड भाषा में सेट को कूट, सेट को यू जी वी लिखा है तो आपको बताना है कि इस प्रश्न में ब्रिक का क्या लिखा जाएगा। तो देखिए एस उन्नीस नंबर पे, यू इक्कीस नंबर पे प्लस दो, ई पाँचवें पे, जी सातवें पे प्लस दो, टी बीस पे, वी बाईस पे प्लस दो। तो आपको आराम से सिर्फ प्लस दो करते जाना है, आपको आंसर मिल जाएगा, ठीक है। मैं एक बार देख लेता हूँ, सी, सी में दो जोड़ेंगे ई, तो ई इसमें नहीं है, यानी ये और ये आंसर में से होगा, वो आप खुद चेक करिए कौन सा होगा वीडियो पॉज करके, क्योंकि प्रश्न बहुत ही ईजी है। अगले प्रश्न में देखिए, किसी यदि गिव को किसी कोड में या कूट में फाइव वन थ्री सेवन और बैट को नाइन टू फोर लिखा जाता है तो जी ए टी ई को क्या लिखा जाएगा? जी फाइव में लिखा है तो जी का बनेगा फाइव, यानी ये कैंसल। जी के बाद ए देखते हैं, ए यहाँ पे है, ए ए लिखा गया है दो, ए को दो, तो पाँच और दो, तो हमारा मिल गया आंसर ऑप्शन नंबर सी, क्योंकि पाँच दो केवल इसी में है। दोस्तों ऐसा नहीं है कि यहाँ पे अगर जी का मतलब पाँच है तो सब में पाँच ही होगा, हो सकता है यहाँ पे पाँच का स्क्वायर पच्चीस लिखा होता, या जी सातवें नंबर पे आता है तो हो सकता है सात लिखा होता, कुछ भी हो सकता है, ये आप पे है कि आप उसे किस तरीके से चेक करते हैं, ठीक है। तो दोस्तों आज का वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको क्वेश्चंस मिल जाएंगे, इस रीजनिंग कोर्स के प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, अल्फ़ाबेट ए बी सी डी याद लर्न करने वाले वीडियो का लिंक मिल जाएगा। आप वो सारा देखिए और मैक्सिमम बेनिफिट लीजिए, ठीक है। तो आज का वीडियो यहीं एंड करते हैं दोस्तों। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।